Hey guys, welcome back to another video. I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। I hope, क्योंकि मार्केट की कंडीशन इतनी ज़्यादा ख़राब चल रही है कि सबके होश उड़े हुए हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें मेजर कैप कॉइन्स की तो इथीरियम का प्राइस 1900 डॉलर से भी नीचे चल रहा है, जो किसी टाइम पे 4200 डॉलर का था। बीएनबी का प्राइस जो है वो 260 डॉलर के अराउंड चल रहा है। कैडानो का प्राइस 1.1 डॉलर के अराउंड आ गया है। लाइट कॉइन की बात करें जो किसी टाइम पे 400 डॉलर से भी ऊपर चल रहा था, उसका प्राइस अभी के टाइम में 115 डॉलर चल रहा है। यानी कि लाइट कॉइन जैसे कॉइन का प्राइस जो है वो 75% क्रैश हो चुका है लास्ट के दो महीने के अंदर। अगर हम बात करें पोल्का डॉट की तो 15 डॉलर चल रहा है। डोज कॉइन के प्राइस के अंदर हमें हैवी क्रैश देखने को मिला। इनफैक्ट bitcoin का प्राइस भी जो है वो 31,000 डॉलर के अराउंड चल रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो मार्केट के अंदर सिर्फ तीन चार कॉइन ग्रीन में दिख रहे हैं जो कि स्टेबल कॉइन्स है। तो काफी ज्यादा गिरावट हमें मार्केट के अंदर देखने को मिली, काफी ज्यादा लोग पैनिक के अंदर है। लोगों को बोला गया था कि सिर्फ हम ऊपर जाएंगे, मार्केट पंप होगी, लेकिन हमने आपको रिसेंट की सभी वीडियोस के अंदर अपडेट किया था कि अभी मार्केट के अंदर राइट टाइम नहीं है ट्रेडिंग करने का, आप थोड़ा सा पेशेंस कीजिए क्योंकि मार्केट बहुत ही ज्यादा खराब चल रही थी। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको मार्केट की अपडेट देने वाले हैं कि क्या नेक्स्ट हमें मूव देखने को मिल सकता है, क्या यहां से मार्केट रिकवर होगी या फिर हमें और गिरावट देखते हुए 24,000 डॉलर, 25,000 डॉलर का भी मार्क देखने को मिल सकता है। इसी के साथ साथ हम इस वीडियो के अंदर गिव अवे करने वाले हैं आप लोगों के लिए लाइव। एंड इसी के साथ साथ जिन भी लोगों ने रेवो के अंदर इन्वेस्टमेंट की थी, रेवो के अंदर जिनका लॉस हुआ है, उनके लिए काफी अच्छी न्यूज है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा। सो, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं bitcoin के बारे में। काफ़ी क्रैश हमें देखने को मिला, आप देख सकते हैं प्राइस जो है अभी के टाइम में 31,600 डॉलर के अराउंड चल रहा है। और जो कि लास्ट की कुछ वीडियोस के अंदर हमने आपको अपडेट किया था कि हमें डेथ क्रॉस देखने को मिल सकता है। डेथ क्रॉस यानी कि 200 EMA जो है या फिर 200 MA वो ब्रेक कर सकती है 50 EMA को। तो यही चीज़ हमें देखने को मिली, MA and EMA दोनों के अंदर हमें डेथ क्रॉस देखने को मिला और इसी रीजन की वजह से हमें मार्केट के अंदर क्रैश देखने को मिला। अभी से दो तीन दिन पहले डेथ क्रॉस हमें देखने को मिला था और उसके बाद कंटिन्यूअस मार्केट जो है वो क्रैश हो रही है। ऑलमोस्ट फाइव सिक्स थाउजेंड डॉलर का डंप हमें देखने को मिल चुका है। इसके साथ साथ और न्यूज़ भी है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एक और नेगेटिव चीज हमें ये देखने को मिली कि जो ये आप सपोर्ट देख रहे हैं अराउंड 33,000 डॉलर 200 पे, उससे नीचे एक बार भी bitcoin जो है वो क्लोजिंग हमें नहीं देखने को मिली थी। यहाँ पे आप देखते हैं एटीन ऑफ मई को जब मार्केट क्रैश हुई थी, यहाँ पे टच किया देन वापस रिकवरी देखने को मिली, वापस टच किया देन वापस रिकवरी देखने को मिली, लेकिन क्लोजिंग एक बार भी इस लेवल के नीचे नहीं हुई थी। लेकिन कल की कैंडल की बात करें तो उसकी क्लोजिंग हमें 31,600 डॉलर पे देखने को मिली, यानी कि मार्केट के अंदर काफी ज्यादा सेल प्रेशर है। वो किस वजह से, हम और भी काफी न्यूज मार्केट के अंदर नेगेटिविटी चल रही है चाइना की तरफ से कि चाइना ने जो है वो माइनिंग बैन कर दी है, जिसकी वजह से चाइना के जो माइनर्स थे उन्होंने पैकअप कर दिया, अपनी माइनिंग रिग्स बंद कर दिया है, या फिर वो शिफ्ट कर रहे हैं दूसरी कंट्रीज के अंदर, एंड उसकी वजह से काफी ज्यादा पैनिक आया। एंड इसी के साथ साथ चाइना की तरफ से काफी ज्यादा जो है नेगेटिव न्यूज चल रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें जैसे india के अंदर चल रहा था कि आप जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी कि बैंक वगैरह वो सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर रहे थे यूजर्स को, या फिर एक्सचेंजेस को crypto करेंसी के, वैसे ही हमें यहाँ पे भी देखने को मिला। चाइना का third largest bank agriculture bank of China, उसकी तरफ से न्यूज़ हमें देखने को मिली कि हम जो है आने वाले टाइम में कोई भी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करेंगे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है वो कोई सर्विस प्रोवाइड नहीं करेंगे crypto यूजर्स को। तो और ज़्यादा पैनिक हमें देखने को मिला और सिक्सटी परसेंट माइनर्स जो है वो चाइना की तरफ से हमें माइनिंग होती हुई दिखती है, जिसकी वजह से ये भी बोला जाता है कि जो डोमिनेंस है वो चाइना की है crypto करेंसी माइनिंग के ऊपर। तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी आई चाइना में, काफ़ी ऐसे वहाँ पे बैन है नो डाउट, बट फिर भी वहां पे काफी ऐसे लोग हैं क्योंकि शुरू से वही लोग ज्यादा माइनिंग कर रहे हैं, तो उनके पास काफी ह्यूज क्वांटिटी के अंदर bitcoin पड़े हैं। और ऐसी अगर न्यूज आती है किसी भी कंट्री के अंदर तो वहां पे हमें डेफिनेटली पैनिक देखने को मिलता है। और भी चीजें नेगेटिविटी मार्केट के अंदर चल रही है और आपको ये चीज ध्यान रखने की जरूरत है कि जब भी मार्केट वीक होती है, हमें जो कि लास्ट के कुछ दिनों से लग रहा था, हमने आपको काफी बार अपडेट भी किया कि मार्केट काफी ज्यादा वीक चल रही है, आपको पेशेंस रखना है, यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं करनी है। लोग हमें बोल रहे थे कि नए सिग्नल्स बताओ, किस कोइन के अंदर इन्वेस्ट करें, किसमें प्रॉफिट होगा। तभी आपने देखा होगा कि लास्ट के काफी दिनों से हमने ना Telegram के ऊपर आपको कोई सिग्नल दिया, ना ही वीडियोस के अंदर आपको कोई भी सिग्नल दिया। और हर बार हम आपको Telegram पे या वीडियोस के अंदर यही बताते थे कि यहाँ पे आपको पेशेंस रखना है, अभी मार्केट सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको ट्रेडिंग करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये भी जानना जरूरी है कि आपको सही टाइम पे एंट्री लेनी है, सही टाइम पे आपकी एंट्री होनी चाहिए, सही टाइम पे एग्जिट होनी चाहिए, तभी आप ट्रेडिंग के अंदर से पैसा कमा सकते हो। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो कभी भी एक महीना दो महीना के लिए नहीं होती है, आपको उसमें लॉन्ग टर्म के लिए hold करना पड़ता है, लाइक वन ईयर टू ईयर। उसके बारे में बात करते हैं आगे जाके। उससे पहले हम बात कर लेते हैं सोल्यूशन के बारे में कि अभी इसका क्या सोल्यूशन है। मार्केट के अंदर इतनी पैनिक हमें देखने को मिली, मार्केट के अंदर इतना सेल प्रेशर हमें देखने को मिला, तो क्या अब मार्केट यहाँ से रिकवर करेगी या फिर हमें और क्रैश देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं एक पॉजिटिव चीज की कि मार्केट अभी भी जो है, bitcoin का प्राइस अभी भी जो है वो एक रेंज बाउंड मार्केट के अंदर चल रहा है। यानी कि रेंज बाउंड क्या होता है कि अभी भी 30,000 डॉलर से 40,000 डॉलर के बीच में हमें प्राइस देखने को मिल रहा है। क्योंकि यहाँ पे जब मार्केट क्रैश हुई थी सबसे पहले टाइम नाइनटीन ऑफ मई को, तब जो प्राइस था वही प्राइस के अराउंड जो आप देख रहे हैं यहाँ पे 30,000 डॉलर के अराउंड गया था प्राइस, और उसी के आसपास चल रहा है। जब तक bitcoin का प्राइस 30,000 डॉलर के ऊपर है, जो कि हमें यहाँ पे एक ह्यूज सपोर्ट देखने को मिल रही है, तब तक हम सेफ हैं। क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो पहले भी हमें सेम चीज देखने को मिली थी जनवरी के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी एक महीना हुआ मार्केट क्रैश हुए, यानी कि एटीन ऑफ मई को क्रैश हुई थी। उसके बाद से अभी के टाइम में जो डेट चल रही है वो ट्वेंटी टू ऑफ जून चल रही है, यानी कि ऑलमोस्ट एक महीने से ज्यादा हो गया है और मार्केट उसी रेंज के अंदर चल रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें जनवरी की, तो जनवरी के अंदर हमें थर्ड ऑफ जैन को इस रेंज के अंदर मार्केट आती हुई दिखी थी, bitcoin का प्राइस दिखा था। एंड उसके बाद जब इसको ब्रेक किया उस टाइम पे सेवंथ ऑफ फेब डेट थी, यानी कि एक महीने से ज्यादा ऑलमोस्ट 33 टू 35 डेज वो इसी रेंज के अंदर चली थी मार्केट, और सेम रेंज हमें अभी भी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे हमें एक अच्छी सपोर्ट देखने को मिल रही है 29,000 डॉलर से 30,000 डॉलर के बीच। जब तक ये हमने hold किया है वो काफी अच्छा है, bitcoin के प्राइस के लिए काफी अच्छा है, मार्केट के लिए काफी अच्छा है।
लेकिन अगर वो सपोर्ट टूट जाती है तो आप समझ लीजिए कि मार्केट के अंदर से आपको चप्पल उठानी है और भाग जाना है। आपको वहां पे किसी भी कॉइन के अंदर इन्वेस्ट नहीं करना है, किसी भी कॉइन को hold नहीं रखना है, आपको सिर्फ अपने यूएसडीटी के अंदर या फिर आपके जो लॉन्ग टर्म कॉइन्स है उसके अंदर पोजीशन बना के रखनी है। तो 30,000 डॉलर की सपोर्ट मैंने चेक किया है, बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। जब तक ये ब्रेक नहीं करेगी तब तक हम सेफ है, लेकिन अगर ये ब्रेक कर जाती है तो हमारे लिए काफी ज्यादा पैनिक है और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bitcoin का प्राइस जो है वो 24 टू 25,000 डॉलर तक भी जा सकता है। अब इसी के साथ साथ बात कर लेते हैं हम डेथ क्रॉस के बारे में, क्योंकि लोगों का कहना है कि जब भी डेथ क्रॉस हमें देखने को मिला है वहां पे प्राइस जो है 50-60% फर्दर क्रैश होता है। और 50-60% क्रैश की बात करें तो इनका मतलब है कि bitcoin का प्राइस 20,000 डॉलर से 24,000 डॉलर भी जा सकता है। अब मैं आपको एक चीज दिखा देता हूं कि ये जो इंडिकेटर होते हैं, जो भी पैटर्न्स होते हैं, ये 100% वर्क नहीं करते हैं। ऐसा नहीं है कि हमेशा ऐसा ही होगा, क्योंकि अगर हम पास्ट की बात करें तो यहाँ पे जो आपको एरिया दिख रहा है मार्च 2020 का, जहां पे हमें गोल्डन क्रॉस देखने को मिला था, मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें गोल्डन क्रॉस देखने को मिला था और गोल्डन क्रॉस ओवर अपोजिट होता है डेथ क्रॉस ओवर का, यानी कि डेथ क्रॉस ओवर में अगर मार्केट डंप होगी तो गोल्डन क्रॉस ओवर में मार्केट पंप होनी चाहिए। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस 10,000 डॉलर के आसपास चल रहा था और उससे ऊपर जाना चाहिए था गोल्डन क्रॉस ओवर की वजह से, लेकिन यहाँ पे हमें हैवी क्रैश देखने को मिला उस टाइम पे भी एंड bitcoin का प्राइस जो है वो 4,000 डॉलर तक चला गया था। तो सेम चीज हम यहाँ पे भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे अगर मार्केट वापस रिकवर करती है, थोड़ी सी हमें मार्केट के अंदर पॉजिटिविटी देखने को मिलती है, थोड़ी चीजें सही होती है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे हमें वापस पंप देखने को मिल सकता है और जो डेथ क्रॉस ओवर था वापस जो है गोल्डन क्रॉस ओवर के अंदर कन्वर्ट भी हो सकता है। तो आपको इसके ऊपर भी इतनी पैनिक करने की जरूरत नहीं है। और रही चाइना की बात, काफी लोगों का कहना है और हम मानते भी हैं कि 60% जो माइनिंग है वो सिर्फ चाइना की तरफ से होती है, तो उनका काफी ज्यादा कंट्रोल है। तो अब चाइना के अंदर माइनिंग जो है वो बैन हो गई है, उसकी वजह से हैश रेट जो है वो गिर रहा है। तो इसके सोल्यूशन की बात करें तो ऐसा नहीं है कि ये लोग रुक जाएंगे, जिन भी लोगों को माइनिंग करनी है वो दूसरी कंट्रीज के अंदर शिफ्ट करेंगे या फिर कुछ ना कुछ सोल्यूशन चाइना की तरफ से भी आएगा। क्योंकि अगर हम बात करें 2017 की तो उस टाइम पे भी चाइना ने बैन किया था सब कुछ। तो binance एक्सचेंज अगर आपको नहीं पता तो उस टाइम पे चाइना के अंदर ही था और उन्होंने वहां से शिफ्ट करके माल्टा के अंदर मूव कर लिया था। और अब आप देख रहे हैं कि काफी अच्छे से वो इतने सालों से वर्क कर रहा है। तो यहाँ के भी जो माइनर्स है, जो बड़े माइनर्स है, वो कैसे ना कैसे bitcoin की माइनिंग को सपोर्ट करने के लिए और उनको अगर प्रॉफिटेबल ये बिजनेस दिख रहा है तो वो दूसरी कंट्रीज के अंदर अपने माइनिंग सेटअप्स को शिफ्ट करेंगे और वहां से हमें वापस जो है मार्केट के अंदर recovery देखने को मिल सकती है। और मैं नहीं मानता कि अभी के टाइम में आपको इतना ज्यादा पैनिक करने की जरूरत है, क्योंकि अगर हम प्राइस की बात करें तो आप देख सकते हैं अभी से आप ये समझ लीजिए कि सिर्फ आप छह महीने पीछे गए हो, क्योंकि जनवरी के अंदर भी सेम प्राइस हमें देखने को मिल रहा था। और अगर हम इनफैक्ट बात करें अभी से नौ महीने पहले की, एक साल पहले की, तो हम ये सोचा करते थे कि काश bitcoin का प्राइस 20,000 डॉलर को ब्रेक कर दे, काश bitcoin का प्राइस अपने ऑल टाइम हाई पे चला जाए। और अभी तो bitcoin का प्राइस 31,200 डॉलर या 500 डॉलर पे चल रहा है, यानी कि अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई से काफी ज्यादा ऊपर है। बट आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि मार्केट हर टाइम टॉप के ऊपर रहेगी, मार्केट के अंदर अप डाउन आते रहते हैं। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो उसके लिए आपको बहुत ज्यादा केयरफुल रहने की जरूरत है। लेकिन अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है तो इन्वेस्टमेंट हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए होती है। आपको एक साल, छह महीने, दो साल, तीन साल आपको पेशेंस रखने की जरूरत है, क्योंकि पास्ट के अंदर भी हमने देखे कि मार्केट बहुत ज्यादा क्रैश हुई है। bitcoin का प्राइस 10,000 डॉलर से 30,000 डॉलर तक चला गया था, वो भी कुछ ही वीक्स के अंदर। तो आप समझ सकते हैं कि मार्केट के अंदर क्रैश तो होंगे, बट आपको पेशेंस रखने की जरूरत है, आपको थोड़ा सा hold करना पड़ेगा यहाँ पे। और जिन भी लोगों ने स्टूडेंट लोन या फिर कहीं से पैसे उधार लेके इन्वेस्टमेंट की थी वो बहुत ही ज़्यादा गलत है, क्योंकि हम आपको शुरू से बोलते हैं कि आप हमेशा वही चीज़ इन्वेस्ट करिए, वही पैसा इन्वेस्ट करिए जिसको आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करना। और अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, जब तक आप उसको sell नहीं करोगे तब तक आप लूज़ नहीं करोगे। आपको पता होगा कि अगर आप पेशेंस रख लोगे यहाँ पे कुछ महीने का, हो सकता है दो महीने तीन महीने के अंदर मार्केट रिकवर कर जाए, तो यहाँ पे आपको वापस आपका जो प्रॉफिट है वो वापस रिकवर होता हुआ दिखेगा, या फिर आपके लॉस अगर हुए हैं, आपने टॉप के ऊपर एंट्री ली थी तो वो भी आपके लॉसेज कवर हो जाएंगे। बस आपको पेशेंस रखने की जरूरत है। बाकी चाइना की बैन वैन वाली न्यूज चलती रहती है, पास्ट के अंदर भी हमने काफी कुछ देखने को मिला है। शॉर्ट टर्म इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है डेफिनेटली, कोई भी चीज हो उसका शॉर्ट टर्म इंपैक्ट होगा, लेकिन लॉन्ग टर्म की बात करें तो उसका कुछ ना कुछ सोल्यूशन हमें मिल जाएगा, चाहे कोई वो चार्ट्स हो, चाहे वो फंडामेंटल्स हो, हर चीज का सोल्यूशन होता है। मार्केट वापस ऊपर की तरफ मूव करेगी, तो टेंशन मत लीजिए, अपना रिलैक्स होकर बैठिए। हमने आपको पहले ही बताया था कि अगर आपको पैनिक होता है चार्ट्स को देख के तो अपना मोबाइल थोड़े दिन के लिए शांति से साइड में रख दीजिए, मार्केट को मत देखिए, या फिर आप अपनी नॉलेज गेन कीजिए। इस टाइम पे आपको अपनी नॉलेज गेन करनी चाहिए और आपको ट्रेडिंग से थोड़ा सा ब्रेक लेना चाहिए। I think अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो कर लीजिए, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, पेशेंस रखिए। जब मार्केट थोड़ी सी स्टेबल होगी तो हम आपको Telegram के ऊपर अच्छे सिग्नल देंगे, हम आपको वीडियोस के अंदर अच्छे पॉइंट बताएंगे, तो आप उस टाइम का वेट भी कर सकते हो। तो ये थी मार्केट के ऊपर update, I hope आपको पसंद आई होगी। एंड अब हम बात कर लेते हैं अपने giveaway के बारे में। जैसे कि आपको पता होगा बुल पक्स की विनर्स लिस्ट हमने आपके साथ Telegram के ऊपर भी शेयर की थी और हम $1500 का giveaway करने वाले हैं 40% के बीच में। जो भी टॉप 10 बोट के विनर्स थे, जो भी टॉप 10 रैंक थी, उनको गारंटीड giveaway मिलने वाला है। जैसे कि हम आपको हर बार बताते हैं कि टॉप जो यूजर है उसको $100 मिलेंगे, सेकंड एंड थर्ड को $75 मिलेंगे एंड उसके बाद उसी अकॉर्डिंग मिलेगा। एंड 10 रैंडम विनर्स भी हम चूज करते हैं बोट के अंदर से, 100 विनर्स में से। तो अगर आपने बोट ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा अगर आप गारंटीड गिव अवेज लेना चाहते हो। एंड उसके सिवा हमने 20 जो रैंडम विनर्स है वो Twitter से या फिर फॉर्म जो हम आपको देते हैं फिल करने के लिए किसी भी giveaway के लिए, उसमें से पिक किए हैं। तो तभी हम आपको कहते हैं कि हमारे Twitter के ऊपर एक्टिव रहिए और जो भी फॉर्म हम आपको देते हैं वो फिल कीजिए। तो ये हमने पूरी लिस्ट बना लिया, अब हम इसको कॉपी पेस्ट करके आपके सामने लाइव giveaway करने वाले हैं। और इसी के साथ साथ आपको याद होगा हमने रिसेंटली अभी एक काफी बड़ा giveaway किया है जो कि फॉर्मेशन एफआई का था, उसमें हमने 40 लोगों को $15,000 वर्थ ऑफ, यानी कि ऑलमोस्ट $15,000 की बात करें तो 10 लाख रुपए से भी ज्यादा लोगों की अमाउंट जो है giveaway की लोगों को सेंड की, पर यूजर को जो है थर्टी थ्री फिफ्टी डॉलर की अमाउंट मिली थी। एंड उसके बाद प्राइस भी काफी ज्यादा पंप हुआ था, next day almost price double से भी ज्यादा हो गया था। तो अगर हम कैलकुलेट करें तो $25,000 से $30,000 का giveaway हमने रिसेंटली किया है। तो मेक श्योर आप हमारा Telegram जरूर ज्वाइन करके रखें अगर आप और भी giveaways के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया है जो भी हमने कॉपी किया था, और यहाँ पे आप एड्रेसेस देख सकते हैं। फर्स्ट यूजर को $100 मिलने वाले हैं, then 75, 75, then $50 and जो रैंडम विनर्स थे उनको $30 ईच मिलने वाला है। मेरे वॉलेट की बात करूँ तो मेरे वॉलेट के अंदर आप पे आपको बैलेंस दिखा रहा होगा कि मेरे वॉलेट के अंदर अभी के टाइम में पंद्रह सौ डॉलर अभी के टाइम में पड़े हैं, यानी कि 1550 डॉलर के आसपास पड़े हैं, जिसमें से 1500 डॉलर का हम गिव अवे आपके सामने करने वाले हैं। तो डिस्पर्स के ऊपर मैंने क्लिक किया और इस एप्लीकेशन के थ्रू हम एक साथ सभी यूजर्स को गिव अवे कर सकते हैं। और हमने क्लिक किया और यहाँ पे हमारी ट्रांजेक्शन पेंडिंग के अंदर दिखा रहे हैं, जो कि अभी कंफर्म हो जाएगी और आप अपने वॉलेट चेक कर सकते हैं। जो भी विनर्स थे कॉन्ग्रेचुलेशन, आपके वॉलेट के अंदर आपके जो रिवॉर्ड्स थे वो ट्रांसफर हो गए होंगे। और अब हम बात कर लेते हैं रेवो नेटवर्क के बारे में। जिन भी लोगों ने रेवो नेटवर्क के अंदर इन्वेस्ट किया था उनका लॉस हुआ था, तो हम टीम से कंटिन्यूसली बात कर रहे हैं कि हमारी कम्युनिटी के लिए कुछ कंपनसेशन लाया जाए, कुछ किसी ना किसी तरीके से उनको कंपनसेट किया जाए। उनका काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ है क्योंकि काफ़ी हैवी प्राइस क्रैश हमें देखने को मिला था रिसेंट डेज के अंदर। तो मेक श्योर आप हमारे Telegram के ऊपर नजर रखें, वहाँ पे हम आपको अपडेटेड रखेंगे, आपको फॉर्म देंगे जो आपको फिल करना होगा कि आपका कितना लॉस हुआ है, क्या चीज़ हुई है, ताकि हम टीम को फॉरवर्ड कर सकें, उनको बोलें कि जो भी हमारी कम्युनिटी का लॉस हुआ आप किसी ना किसी तरीके से उसको रिकवरी करवाएं। तो हम अपना बेस्ट ट्राई कर रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो ये ट्रांजैक्शन ऑलरेडी सेंड हो चुकी है, आप देख सकते हैं सभी यूजर्स को hundred dollar, seventy five dollar, fifty dollar, thirty dollar सबको सेंड हो चुकी है। यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं फोर्टी सेवन सेकंड्स एगो सक्सेस हो चुकी है, यानी कि आपके सामने हमने फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर का लाइव गिव अवे किया है। आने वाले टाइम में हम आपके लिए और अपडेट्स लेके आते रहेंगे। हमारे Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन करके रखें, हमारे बोट को ज्वाइन कर लें अगर आप भी गारंटीड गिव अवे लेना चाहते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सबके लिंक मिल जाएंगे। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।